जब आपकी प्रेगनेंसी रुक जाती है तो आपका मेन ध्यान एक ही चीज़ का रहता है कि अंदर पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं होना चाहिए, उसका ग्रोथ अच्छे से होते रहना चाहिए, उसका विकास अच्छे से होता रहना चाहिए, उसको कोई तकलीफ़ नहीं होनी चाहिए। और साथ ही में बहुत ज़्यादा डर जाती है, स्पेशली यदि पहली प्रेगनेंसी होती है तो मैं क्या खाऊँ से लेकर किस तरह से सोऊँ, कौन सी चीज़ में ना खाऊँ, या फिर मैं ऐसा क्या करूँ जिससे उसका बच्चे का विकास अच्छा हो, या फिर क्या ना करूँ जिससे उसके ग्रोथ में कोई रुकावट ना हो। तो ये बहुत सारे क्वेश्चन आपके दिमाग में आते रहते हैं और उसी के लिए यहाँ पर Garbh Guru है आपके लिए हर एक छोटे बड़े क्वेश्चन का आंसर तो आपको यहाँ पर मिलता ही है। ऐसे ही सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला सवाल जो मुझे रहता है, जैसे मेरे यहाँ प्रेगनेंसी कंसीव होती है, सबसे पहले लेडी ये पूछती है कि मैं किस तरह से सोऊं जिससे मेरे बच्चे का विकास अच्छा हो। कोई कोई लोग ऐसा पूछते हैं कि मुझे उल्टा सोने की आदत है तो क्या मैं उल्टी सो पाऊंगी। कोई ऐसा बोलते हैं कि मुझे साइड में सोना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, और लोग ये बोलते हैं कि साइड में सोना चाहिए तो क्या मैं सीधा सो सकती हूँ, और सो सकती हूँ तो कब तक, और यदि साइड्स में मुझे सोना है तो किस साइड पे ज़्यादा सोना है। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे थे, तो इसीलिए आज हमने एक वीडियो डिटेल में बनाने का सोचा है जहाँ पर हम आपको गाइड करेंगे प्रेगनेंसी के दौरान कौन से साइड पे आपको सोना चाहिए, या फिर हम ये बोल सकते हैं कि सोने का सही तरीका आज हम आपको समझाने जा रहे हैं जिससे बच्चे का विकास अच्छे से होता रहे, उसको ब्लड सप्लाई अच्छे से मिलता रहे, जिससे उसको सारे न्यूट्रिशन मिलते रहे, जिससे उसका ग्रोथ होता रहे और आपको भी कोई दिक्कत ना आए, जिससे आपको बैकएक की दिक्कत हो या फिर नींद कम आना या फिर आपको पाँव में दर्द होना, ये सारी दिक्कतें कम होगी। क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान लेडी ये बहुत ज़्यादा सामना करती है, उसको नींद नहीं आती है, पाँव में क्रैम्प्स रहता है और उसको बैकएक रहती है। तो इस तरह से सोने का तरीका हम आपको समझाएंगे जो आपकी दिक्कतें भी ठीक करेगा और बच्चे का विकास भी अच्छे से करता रहेगा। तो video में आखिर तक जुड़े रहेगा फ्रेंड, और अभी तक Garbh Guru को Subscribe नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि आप लोगों के लिए बिल्कुल ही फ्री है। और हम यदि यहाँ पर ये बोल रहे हैं कि सोने का सही तरीका हम आपको बताने वाले हैं या फिर कोई स्पेसिफिक पोजीशन आपको बताने वाले हैं, तो आधी लड़कियां ये बोलती है कि एक तो नींद ही नहीं आने की दिक्कत है, उसमें बहुत ही ज़्यादा ट्राई करने के बाद नींद आती है, उसमें भी यदि आप स्पेसिफिक पोजीशन बोल देंगे तो हम क्या करेंगे। नौ महीने तक एक ही साइड पे एक ही पोजीशन में सोना क्या हमारे लिए पॉसिबल होगा, हम ये कर पाएंगे? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। जनरली ये बोला जाता है और ये उचित भी है कि आपको लेफ्ट लेटरल यानी कि आपको बाईं साइड सोना होता है, जिससे बच्चे का विकास भी अच्छे से होता रहेगा और आपको भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन यहाँ पर ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आप कभी राइट साइड नहीं सो सकेंगे या फिर उल्टा नहीं सो सकेंगे या फिर आप सीधा नहीं सो सकेंगे। तो ऐसा यदि आप करेंगे नौ महीने तक तो क्या होगा। और सबसे मेन सवाल कि लेफ्ट साइड में सोना क्यों चाहिए, उससे फ़ायदा क्या होता है।
देखो, जब आपकी प्रेगनेंसी आगे बढ़ेगी, पहले के तीन महीने में तो सोने का बहुत ज़्यादा कोई वहाँ पर मायने नहीं रखना। आप यदि उल्टा सोना चाहे तो भी सो सकती है, यदि आप राइट साइड या फिर सीधा, जैसे आपको नींद आए आप वैसे सो सकती है, क्योंकि अभी बच्चे का वेट बिल्कुल नहीं होगा, बच्चेदानी अभी बहुत ज़्यादा ग्रोथ नहीं हुई है। लेकिन जैसे जैसे प्रेगनेंसी आगे बढ़ेगी आपके बच्चे का विकास होगा, उसका वजन बढ़ेगा, साथ में बच्चेदानी का विकास होगा और वो भी बड़ी साइज़ में हो जाएगी। और उसके बाद क्या होगा, जो आपकी बच्चेदानी रहती है उसके तुरंत नीचे हमारी हार्ट से जो निकलती है नली, जो हमारी पूरी बॉडी को पोषण देती है, वो आती है वेना केवा, वो आपके बच्चेदानी के तुरंत नीचे आएगी। यदि आप सीधा सोएंगे यानी कि आप अपनी कमर के ऊपर सोएंगे तो ऐसे में आपकी जो वेना केवा है, जो आपकी मेन नली है, वो प्रेस होगी, उसके ऊपर दबाव आएगा और उसके चलते क्या होगा, आपके बच्चे को जो विकास के लिए खून पहुंचता है उसकी मात्रा कम हो जाएगी। दूसरा, आपके अंदर ब्लड प्रेशर की यानी कि बीपी की दिक्कत बढ़ सकती है। यदि ऑलरेडी आपको प्रेगनेंसी के दौरान ब्लड प्रेशर की दिक्कत आई है तो वो बीपी बढ़ सकता है। और दूसरा ये कि आपको कमर दर्द की दिक्कत हो सकती है। इसीलिए हम बोलते हैं कि आपको सीधा यानी कि कमर के बल पर नहीं सोना है। और इसी तरह से यदि आप लेफ्ट साइड सोएंगे तो क्या होगा, तो आपके बच्चेदानी का जो वजन है वो किसी स्पेसिफिक ऑर्गन के ऊपर नहीं आएगा और हमारा जो हार्ट का सर्कुलेशन है, खून का सर्कुलेशन है, वो अच्छे से होता रहेगा। बच्चे को जो खून चाहिए, जो उसको ग्रोथ के लिए न्यूट्रिशंस चाहिए, वो अच्छे से मिलते रहेंगे। इसलिए आपको लेफ्ट में सोना है, लेफ्ट लेटरल पोजीशन में। लेकिन आप रात में लेफ्ट लेटरल सोए हो भी, थोड़ी देर आप रात में जब बीच में उठेंगे, और वो उठेंगे ही क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान रात में दो तीन बार बाथरूम विजिट बिल्कुल नॉर्मल है क्योंकि यूरिन फ्रीक्वेंसी बढ़ जाएगी। तो यदि आप रात में नींद आपकी खुलती है और आप राइट में हैं या फिर आप सीधे सोए हैं तो कोई नुकसान नहीं हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन जब आप कॉन्शियस होते हो, जब आप ऐसे आराम करते हैं या फिर इनिशियल जो स्लीप होती है वो आप लेफ्ट लेटरल में रहेंगे तो बहुत ज़्यादा अच्छे से सारी चीज़ें होती रहेगी। और यहाँ पर बहुत ज़्यादा क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि अच्छी नींद आए हमें प्रेगनेंसी में, उसके लिए हम क्या करें। चाहे आगे के तीन चार घंटे की नींद भी अच्छे से आ जाएगी तो बीच में एक दो बार उठना पड़े तो चलेगा। और उसमें भी उठने के बाद बहुत सारी लेडीज़ ऐसी रहती है जिसको उठने के एक डेढ़ घंटे तक नींद नहीं आती है, बाथरूम विजिट ही करती रहती। तो उसमें क्या करें, इस तरह से बीच के जो गैप हो वो कम करने के लिए क्या करें, तो उसके लिए पांच टिप्स हम देने वाले हैं। तो यदि आप ये पांचों टिप इस्तेमाल करेंगे तो आपको नौ महीने तक नींद अच्छे से आएगी, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। सबसे पहले टिप है, आपको अच्छे से तकिए का इस्तेमाल करना है। जब आप प्रेगनेंसी रहती है तो पहले तीन महीने में इतनी ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी, बाद में आपके पाँव में सूजन आ सकती है, कमर में दर्द हो सकता है, पेट की साइज़ बढ़ेगी तो आपको सोने में भी दिक्कत आएगी। ऐसे में यदि आप तकिया का इस्तेमाल ज़्यादा करेंगे तो ये सारी दिक्कतें नहीं आएगी। यदि आप सीधा सो रहे पहले पहले तो आप अपने पाँव के नीचे एक तकिया रख दीजिए, कमर के पीछे एक तकिया रख दीजिए यदि आप लेफ्ट लेटरल में सो रहे हैं तो।
अपने दो पाँव के बीच में यानी कि दो घुटनों के बीच में एक तकिया रख दीजिए। और फिर जब ज़्यादा आठवां नौवां महीना हो तो आप अपने पेट के नीचे भी एक तकिया रख सकते हैं। इस तरह से आप ज़्यादा मात्रा में जितना आपको कंफर्टेबल हो इसे तकिया सपोर्ट लेंगी आप पिलो का तो आपको कोई भी तरह का दर्द या फिर डिस्कम्फर्ट नहीं होगा। स्पेशल मेटर्निटी पिलो भी मिलते हैं, आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके लिंक हम नीचे रख देते हैं, यदि आप उसको परचेस करना चाहते हैं तो आप वहाँ से लिंक से परचेस भी कर सकते हैं। दूसरा, आपको रात में सोने से पहले एक गिलास हल्दी वाला दूध पी के सोना चाहिए और दूध ठंडा नहीं, गुनगुना दूध आप पियेंगे तो नींद अच्छे से आएगी। रात में सोते समय अपने पाँव के तलवे में नारियल तेल की मसाज करेंगे तो आपका स्ट्रेस भी कम होगा और नींद भी अच्छे से आएगी। और यदि आपको रात में डकार की, एसिडिटी की दिक्कत होती है, स्पेशली आठवें नौवें महीने में होगा, तो रात में आप सात बजे के पहले खा लीजिए। और यदि भूख लगेगी तो आप रात में कोई स्वीट खा सकते हैं या फिर चॉकलेट वगैरह खा सकते हैं, लेकिन रात में स्पाइसी फूड आपको कम खाना है सात बजे के बाद। और आप थोड़ा सा हल्का गर्म पानी से नहा के बॉडी में ऑयल मसाज करेंगे, स्पेशली अपने ब्रेस्ट पे, अपने थाइस पे, अपने अब्डोमेन पे, तो स्ट्राया डेवलप भी नहीं होगा और रिलैक्स फील करेंगे, जल्दी से नींद आ जाएगी। तो ये कुछ अच्छी नींद के लिए टिप्स है, वो भी आप फॉलो कर सकते हैं। और लेफ्ट लेटरल में सोएंगे तो बच्चे का विकास भी अच्छा होता रहेगा। यदि इसमें से भी कुछ कंफ्यूजन है, कुछ दिक्कत है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या फिर हम Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे क्यू एन ए लाइव सेशंस होते रहते हैं, जल्दी से आंसर मिल जाएंगे। तो चलो फ्रेंड, आज के लिए बस इतना ही। video अच्छा लगा तो उसको लाइक एंड शेयर करना नहीं भूलना है। अभी तक Garbh Guru को Subscribe नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि आप लोगों के लिए बिल्कुल ही फ्री है। तो चलो फ्रेंड, फिर जल्दी मिलेंगे, तब तक के लिए stay healthy, stay happy, bye.